अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? हम सब भी अल्लाह के शुक्र से बिल्कुल ठीक है। और मेरी और मेरी पूरी फैमिली की तरफ से आप सभी को अलविदा जुमा बहुत बहुत मुबारक हो। और ये है मेरी बेटी का अलविदे का सूट। और नवेद तो पता नहीं कहाँ चला गया, उसको मैंने बोला भी था कि मुझे देखना है, वीडियो बनाना है, पर फिर भी वो चला गया क्योंकि उसे वीडियो में तो आने से पता नहीं क्या दिक्कत है, बहुत ज़्यादा शर्माता है और कभी चिड़चिड़ भी करता है। चलिए ठीक है, आज मैं बहुत ही मज़े की डिश बनाने वाली हूँ, आप लोगों को उम्मीद करती हूँ काफ़ी पसंद आएगी। तो उसके लिए मैंने सबसे पहले कसूरी मेथी को थोड़ा सा भून के अलग रख लिया है और यहाँ पर तीन प्याज़ हैं, उनको मैंने कटिंग करके अब तेल में भून रही हूँ। इनका सिर्फ हल्का कच्चापन दूर करना है, इनको ब्राउन नहीं करना है, ठीक है। और मैं जो ये डिश बना रही हूँ ये है ना आप लोग ईद की दावत में भी शामिल कर सकते हैं और काफ़ी अच्छी है मतलब डिश तो ये। अब आप लोगों को देखिए पसंद आने के ऊपर है, लेकिन मुझे तो बहुत ही अच्छी लगी और उम्मीद तो मेरी यही है कि आप लोगों को काफ़ी पसंद आएगी। तो अब ये प्याज हल्की से वो हुई ना नरम, तो उसमें मैंने पानी डाल के पका लिया है। अब यहाँ पर मैंने इसमें थोड़े से ना वाइट तिल और है ना काजू लिए हैं आठ से दस, और कुछ तीखी वाली हरी मिर्चें ली हैं, इन सबको पीस लूँगी मिक्सर में। और है ना वो जो प्याज है वो भी साथ में पीस लूँगी। यहाँ पर कुछ खड़े गरम मसाले लिए हैं मैंने, हरी इलायची, दालचीनी, तेज़पत्ता और है ना थोड़ी सी काली मिर्चें और लौंग, ठीक है। इनको अच्छे से हमें भून लेना है। और उसके बाद फिर ये जो हमने मसाला पीसा था ना, काजू, वाइट तिल, हरी मिर्चें और प्याज, इनको हमें भून लेना है अच्छे तरीके से। कच्चापन इसका दूर तो हो चुका है, लेकिन थोड़ा सा और हमें तेल में भूनना है। और जब तक थोड़ा तेल ऊपर आ जाए तब तक। अब यहाँ पर हमारे यहाँ वॉइस ओवर करो तो गाड़ियाँ और इंसान पता नहीं क्या है इस गली में, तो बहुत ही ज़्यादा दिक्कतें हैं। पर ठीक है, आप लोग थोड़ा इसको इग्नोर करिएगा और है ना मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। अब यहाँ पर मैंने क्या करा है, मसाला थोड़ा भुन गया था तो मैंने उसमें थोड़ा सा पिसा धनिया डाला है। और यहाँ पर मैंने 250 ग्राम पनीर ले लिए और पनीर को है ना इस तरह से मैं कटिंग करके इसके पीस कर लूँगी। और ये मेरी जो डिश है इसका नाम है पनीर महारानी। तो ये महारानी नाम इसका इसलिए क्योंकि ये बड़ा बड़े ही अच्छे तरीके से बनाया गया है और ये ना पसंद भी सबको बहुत आया था। मेरी फैमिली में तो माशाल्लाह से सबको पसंद आया था और आप लोग बनाएंगे तो आपके घर में भी सबको पसंद आएगा। और आप लोग ईद की दावत में तो ज़रूर से इसको शामिल कर सकते हैं, हमेशा क्या चिकन वगैरह ही खाना, तो इसलिए। अब ये देखिए हमारा वो मसाला पूरा जो भुन गया, धनिया वगैरह डाला था मैंने, और इसमें सुर्ख मिर्च यूज़ नहीं करनी है, लाल वाली। और है ना अब इसमें मैंने थोड़ा सा दही डाल दिया, और दही हमें खट्टा नहीं लेना है, मीडियम वाला लेना है। और हम मैंने इसमें कम से कम आधा कप तो दही डाला होगा। तो इसको भी दही को अच्छे से भून लेना है। देखिए तेल कितने अच्छे से ऊपर आ गया है और मसाला लगे नहीं, इस बात का ध्यान रखना। अब मैंने इसमें फ्रेश दूध की मलाई डाल दी है, थोड़ी सी मैंने इसलिए बचा ली है, वो ऊपर से जब हम खाना निकालेंगे तो ऊपर से सर्व करते टाइम डालेंगे। अच्छा, मैंने इसमें नमक वगैरह अभी तक नहीं डाला था तो इसलिए मैंने इसमें नमक भी डाला है।
और ये अब मैं इसमें पनीर डाल दूँगी। अच्छा सारी चीज़ें मैंने डाल के थोड़ी थोड़ी देर भूनी है, उसमें तभी इसमें ऊपर से तेल अच्छे से आया है। और अगर हमें इसकी ग्रेवी बढ़ाना है तो इसमें दूध डालेंगे, हम पानी नहीं डालेंगे, ठीक है। अब मैं इसमें थोड़ा सा पनीर और दूध भी डाल के और अब मैं इसको थोड़ी सी देर पकने रख दूँगी तो उसमें क्या है, थोड़ा गाढ़ापन भी आ जाएगा और है ना अच्छे से पक जाएगा। अब आप ये मत सोचना कि ना इसमें तो तेल दिख ही नहीं रहा है। अब मैंने इसमें कसूरी मेथी डाल दी और अभी जब हम इसको बंद करेंगे ना हाँ थोड़े से चिली फ्लेक्स भी डाल देना है। वो चूल्हा मैंने आप देखिए बंद कर दिया है, लेकिन इस चूल्हे में थोड़ी सी आँच रहती है ना तो वो थोड़ी देर में और गाढ़ा होकर और पक जाएगा। अब हम इसको पका ढाक के रख देंगे थोड़ी देर तो वो जैसे ठंडा होगा ना तो इसमें तेल खुद ब खुद ऊपर से आ जाएगा और ये बहुत ही मज़े का लग रहा था, इसका टेस्ट एकदम क्रीमी क्रीमी लग रहा था। क्योंकि हमने मलाई वगैरह, काजू वगैरह डाला है ना तो इसलिए बहुत ही मज़े का बना था। ये देखिए इसका लुक कितना अच्छा है। अब मैं इसमें हरा धनिया डाल दूँगी और इसको फिर से ढाक दूँगी हरा धनिया डाल के तो वो अपनी ना थोड़ी और दम में वो हो जाएगा। ये हमारा सालन तो बनकर तैयार हो गया है, लेकिन लाइट का बड़ा इशू है आजकल हमारे यहाँ। जब दिल में आता है, जब जब से मैं दो तीन बार बोल चुकी हूँ आपसे रमज़ान लगे तब से हमेशा हमारे इधर पूरे एरिए की लाइट जाती रहती है जब देखो तब। ये देखिए हमारा सालन तो बन गया, पर क्या कर सकते निकालने टाइम मैं ना भूल गई, वो भी नहीं डाल पाई मैं। मलाई वगैरह जो मैंने फ्रेश निकाली थी ना तो ऊपर से डेकोरेट करते टाइम वो भूल गई, क्योंकि अंधेरा भी हो गया था, कुछ समझ में भी नहीं आ रहा था। मोबाइल का टॉर्च जला के तो मैंने वीडियो बनाई थी। और इस तरह से मैंने इसको थोड़ा सा इसलिए निकाला है क्योंकि हस्बैंड के सिर्फ़ खाने के लिए हम लोग तो खाते ही नहीं हैं। और बस हमारा सालन बनकर तैयार हो गया। तो कैसी लगी मेरी वीडियो? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना और शेयर भी करना और सब्सक्राइब भी करना। फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।